कर दोस्तो कुमकुम भागे के आने वाले एपिसोड में जहाँ एक बार फिर से जो कि मिक्का को फिर से किड्नैप करवा लिया है और किड्नैप किसी और नहीं बलके आ लिया और रिया ने फिर से अपना गेम खिल दिया है कि अगर सेड़ की भेहन हमारे कबजे में रहेगी तो ही फायदा है और उन्होंने 20 साधी में से फिर से उठवा लिया है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि कहानी में एक बार फिर प्रेगनेंशी की बात की जाएं तो जल्दी ही प्रेगनेंसी की रिपोर्ट भी सामने आएगी लेकिन दोस्तों उस चीज़ को सीड़ बताएगा नहीं क्योंकि सीड़ से बोल दिया जाता है कि अगर तुमने हमारे खिलाब कुछ भी उपयोग करने की कोशिस की तो तुमारी बेहन अब हमारे कबजे में हैं और हम उसका क्या हाल करेंगे वो तुम खुद भी समझ सकते हो क्योंकि सीड़ अब सचाई बताता हुआ नजर नहीं आएगा यहां तक कि प्राची अब अकेली पढ़ते हुई नजर आने वाली है हाला कि बात की जाएं रनवीर की तो रनवी पहले से भरोसा करता है और आज भी कहीं न कहीं वो प्राची के उपर काफी ज़्यादा भरोसा करता है हाला कि प्राची एक बार फिट से सभी के सामने एक्सपोज करेगी रिया और आलिया को क्योंकि रिया और आलिया को एक्सपोज करना बहुत जरूरी है उन्हें लग रह कि इन लोगों का एक्सपोज होना कितना जरूरी है इस घर के लिए क्योंकि नहीं तो रिया और आलिया लगातार अलग अलग चाल चलती हुई नजर आ रही हैं आप लोग जानते हैं कि किस तरीका से रिया का भांड़ा फोर्ड होने जा रहा है कि वो किसी के भी बच्चे की मा नहीं बन रही बल्कि वो अपना जुटा अफ़ा फैला रही है इस घर में सभी को जो कि गुम्रा कर रही है और गुम्रा करने के मामले में रिया और आलिया दोनों एक्सपर्ट हैं क्योंकि दोनों का क्रिमिनल वाइंड हैं दोस्तों वाके में यह कुछ भी कर सकती हैं पैस लोग मेरे को जरूर बताए गाइस आपको मेरे वीडियो कैसे लग रही है थैंक्यू समय